मैं हमेशा से एक ऐसी जगह जाना चाहता था जहां Abshar हों, जहां पहाड़ हों और पहाड़ों में झील हो। पाकिस्तान में बहुत सारी ऐसी जगह है, लेकिन england में नहीं। तो फिर मुझे वेल्स में एक ऐसी जगह मिली जहां नदियां, Abshar, पहाड़ और पहाड़ों में झील थी। तो चलते हैं वेल्स एक नए सफ़र पर, एक नए मिशन पर। मिशन झील, नदी, Abshar, Pahaar ft Wales.
तो फाइनली हमको एक ऐसी जगह मिली है जहाँ पे वाटरफॉल भी हैं, झील भी है, पहाड़ भी हैं, सब कुछ है। तो हम अभी जा रहे हैं उस जगह पे। फाइनली हम अभी जा रहे हैं वाटरफॉल की एक ट्रेल पे। तो यहाँ पे अब ये नहीं पता कि कितने मिनट की वॉक के बाद पहला वाटरफॉल आएगा, लेकिन ट्रेल बहुत मज़े की है, मौसम भी मज़े का है, धूप भी नहीं है। जो पिछला ट्रिप था एक महीने पहले होता, धूप भी बहुत तेज़ थी, लेकिन ये बड़ा ज़बरदस्त बादल बने हुए हैं, बड़ा ज़बरदस्त मौसम। आप देखते हैं कितने मिनट बाद पहला वाटरफॉल आता। यहाँ पे टोटल 4 वाटरफॉल थे, और हमने चारों देखने का इरादा था, लेकिन यहाँ पे रास्ते इतने कंफ्यूजिंग, और ये england से बाहर है तो इसमें ज़बान भी और थी, तो इस वजह से वो वैली ज़ुबान समझ नहीं आई। इतने कंफ्यूज रास्ते थे कि कुछ समझ नहीं लग रही थी, जिसकी वजह से हम इधर पागलों की तरह घूमते रहे और 2 वाटरफॉल मिस हो गए। अब हम तीसरे पे जा रहे हैं, उसका भी इतना मुश्किल तरीन रास्ता था कि मैं बयान नहीं कर सकता, इतनी स्टीप और कुछ ना पूछें। वो जो रेवेनेंट मूवी में है ना, लियोनार्डो डिकाप्रियो जंगलों में इतना ज़लीलो ख़्वार नहीं हुआ, इतना खजल नहीं हुआ जितने हम आज खजल हुए हैं। ये बात मैं आपको पक्की बता सकता हूँ। लेकिन जा रहे हैं, अब देखते हैं चारों में से कितने मिलते हैं। 2 तो पक्के मिस हो गए हैं, अगर वापसी पे सेम रास्ता हुआ तो वो भी देख लेंगे, लेकिन अब तीसरे की तरफ जा रहे हैं। देखते हैं आगे रास्ते हमको किधर लेके जाते हैं।
फाइनली इतनी खुआरी के बाद हम ये आखिरकार ये वाटरफॉल पे पहुंच आए हैं। वो पीछे बड़ा वाटरफॉल है, ये वाटरफॉल नंबर 3 है, लेकिन बहुत मुश्किल रास्ता था। ये बात मैं इधर गारंटी से कह सकता हूँ, अगर वेल्स के वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ होते तो यहाँ रोड से ले गए यहाँ तक चेयर लिफ्ट तो लाजमी होनी थी, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, मियाँ साहब नहीं हैं इधर तो हमें पैदल चल के आना पड़ा। लेकिन बहुत ही खूबसूरत रास्ता है और पानी को देख के तकरीबन आधी थकावट उतर गई है। और उसके बाद अब बड़े वाटरफॉल पे रश काफ़ी है, उधर जाएंगे और उधर के सीन दिखाते हैं आपको। अब बात ये है कि इतनी दूर आए हैं तो एक मैं अब जो मेरे अंदर फोटोग्राफी वाला कीड़ा है ना, उसको पूरा करने के लिए अब मैं नीचे जा रहा हूँ बिल्कुल सामने से एक ना फ़ोटो लेने, सिर्फ एक फ़ोटो के लिए। मुझे पता नहीं है मैं ऊपर कैसे चढ़ूँगा, लेकिन वो पीछे वाटरफॉल है और उसके जो सीन है ना बिल्कुल सामने से, अब उधर रास्ता जाता नहीं है। बस आप ये व्यूज़ चेक करें मेरे पीछे, इधर से आप फ़ोटो लेनी है, देखते हैं फ़ोटो कैसी आती है। और उधर नंबर 3 से अब नंबर 2 पे एक रास्ता लेके आया है। ये नंबर 2 वाला वाटरफॉल है जो हमने मिस कर दिया था, लेकिन वो 5 मिनट की वॉक थी नंबर 3 से। और मैं तो कहता हूँ अच्छा था कि मिस हो गया, इसके लिए हमने ख्वारी नहीं काटी, नंबर 3 के लिए काटी है, वो खूबसूरत था, लेकिन ये पिद्दा सा वाटरफॉल है, इसके लिए इतना ख्वारी काटने का इतना कोई ख़ास मकसद नहीं था। लेकिन इसके पीछे एक जगह थी जहाँ लोगों ने ना पत्थरों के साथ ना ढेरियाँ लगाई हुई थी, छोटी छोटी सी ना ढेरियाँ, पता नहीं लगाने का क्या मकसद, जो भी आता था एक ढेरी लगा देता था, वो उन्होंने ट्रेंड बना लिया था। लेकिन मेरा सख्त दिल था सारी गिराने का, लेकिन अवाम बहुत थी, उन्होंने मुझे पकड़ के कुटना था, इसलिए मैंने नहीं गिराई। लेकिन कभी भी मैं इधर अकेला आ गया तो मैं सारी गिरा दूँगा। बाय the way अब हम वाटरफॉल नंबर 4 पे जाएंगे और उसके बाद कुछ खाएंगे, क्योंकि मुझे भूख से चक्कर आ रहे हैं। तो अब देखते हैं वाटर 4 है, जो वाटरफॉल 4 है उस पर कितने टाइम की ख्वारी है, तो चलते हैं वाटरफॉल पे।
हाँ जी, ये वाटरफॉल 4 है और इधर रश इतना, इतने वाम जनता खड़ी हुई हुई है ना, अब मैं आपको क्या बताऊं। तो इधर से हम वापस जा रहे हैं। फिर ये बस इसे देख लिया है, इसकी कोई उस तरह फ़ोटो वगैरह भी नहीं आएगी क्योंकि लोग फ़ोटो को बहुत ख़राब कर देंगे। तो इसको देख लिया, ठंडी हवा आ रही है। इसके बाद हम वापस जाएंगे, कुछ खाना शाना करेंगे, उसके बाद देखते हैं फिर आगे क्या करना है हमने।
हाँ जी, फाइनली खाना शाना खाया, होटल में आ गए। इधर पास ही तकरीबन 5 मिनट की वाक है होटल से एक इंडियन रेस्टोरेंट था, हलाल फूड था, दुम्बे शुम्बे, आज चिकन नहीं खाया, दुम्बे शुम्बे खाए, बड़ा ज़बरदस्त हो गया निज़ाम। तो अभी रेस्ट करेंगे। जो वाटरफॉल 3-4 देखे वो बड़े ज़बरदस्त थे। वाटरफॉल से लेकर कार तक भी कोई वीडियो नहीं बनी क्योंकि वो बहुत लंबी वॉक थी, बहुत लंबी वॉक, तकरीबन 1 घंटे से ऊपर वॉक थी दोबारा कार तक आने के। लेकिन अब फाइनली बेड पे लेट के जो फीलिंग आती है ना, तो अभी सोएंगे, तो कल मिलते हैं।
हाँ जी, गुड मॉर्निंग। अगले दिन की सुबह हो गई है, अब हमने जाना है हाइकिंग पे। तो आज का प्लान हाइकिंग का है। और अभी जो कल मैं जिस पहाड़ को देख रहा था इस खिड़की से, अब वो पहाड़ बिल्कुल बादलों के पीछे है, वो पहाड़ नज़र नहीं आ रहा। तो मुझे शायद लग रहा है कि हाइकिंग बादलों के बीच में ही हो तो काफ़ी अच्छा सीन हो जाएगा। शायद अभी सूरज निकले थोड़ी देर बाद और उसके बाद बादल ख़त्म हो जाएं, ऊपर चले जाएं, लेकिन कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन अभी तैयार होना है, तो उसके बाद फिर हमने इधर से तकरीबन 15 मिनट की होटल से ड्राइव है उधर पार्किंग तक। पार्किंग के बाद फिर हमने हाइकिंग शुरू करनी है और हाइकिंग के भी सीन दिखाते हैं आपको कैसे है।
फाइनली पहुंच आए हैं हम जी अपने कार पार्क में, और इधर से अब हमने हाइक शुरू करनी है जो काफ़ी लंबी नज़र आ रही है और रश भी काफ़ी है। बस इधर जो बादलों का सीन है ना, मुझे मरी याद आ गया, सही मरी वाला बादलों का सीन है। बादल नीचे, हम ऊपर। पीछे भी आप देख सकते हैं कि किस तरह बादल जा रहे हैं और चारों तरफ बादल है, वो आप पीछे तक देख सकते हैं, हर तरफ बादल गुजर रहे हैं। और इन बादलों के हमने ऊपर जाना है। ऊपर से व्यूज़ तो नहीं नज़र आएंगे लेकिन बादलों का बहुत मज़ा आएगा। तो चलते हैं, हाइक का आगाज़ करते हैं, हाइक शुरू करते हैं। तो देखते हैं अब ऊपर बादलों के क्या सीन है। हाँ जी, हाइकिंग का आगाज़ हो गया है और अब हम निकल पड़े हैं। तो ये तकरीबन 6 किलोमीटर का ट्रैक है। वैसे तो 6 किलोमीटर कुछ भी नहीं है, लेकिन ये मुसलसल स्टीप ऊपर चढ़ाई है 6 किलोमीटर की, जिसकी वजह से ये मुश्किल हो सकता है। लेकिन अभी तो शुरुआत हुई है, आगे देखते हैं ये रास्ते हमको कहाँ तक लेके जाते हैं। वो पीछे सारा कर आए हैं और इसके बाद हमने वो ऊपर जाना है। उस पहाड़ के बाद आगे पता नहीं कितना हो रहा है, कहाँ जाना है। लेकिन वो जो पीछे करके आए हैं ना, वो इतना स्टीप था कि बोलती बंद होगी। लेकिन चलें, ये थोड़ा सा ऊपर जाके देखते हैं आगे और कितना जाता है। लेकिन कसम से व्यूज़ बड़े मज़े हैं। ये जो मज़ा बादलों के बीच में से गुजरने का है ना, मैं कहता हूँ सारे पैसे इसके हैं।
ये सारा माहौल देख के ना आज मुझे एक ही गाना याद आ रहा है, और वो गाना है आज मैं ऊपर आसमां नीचे। बस, क्योंकि चारों तरफ बादल, आगे थोड़ा सा रास्ता नज़र आता था किधर जाना है, लेकिन अब उधर बादल है, कुछ नज़र नहीं आ रहा कि और कितना रह गया। अभी कुछ बंदों से पूछे, उन्होंने कहा कि हम तो आधे रास्ते से वापस आ गए थे, और जो आधा रास्ता है वो भी काफ़ी आगे तक है। इसका मतलब 1 घंटे में हमने अभी सिर्फ 25% किया, टोटल 4 घंटे। हाँ जी, अभी एक स्नैक ब्रेक ली, और अब मैं कहता हूँ कि सही जिसे कहते हैं ना मज़ा आना, वो मज़ा आ रहा है। थोड़ी सी एनर्जी भी आ गई है, और अब बादल बहुत ज़्यादा हो गए हैं कि आपको तकरीबन 6-7 मीटर बाद कुछ नज़र नहीं आता, तो आगे हर तरफ। तो मैं कहता हूँ कि अब सही मज़े आए हैं, लेकिन अभी भी 30-35% हुआ होगा, 30% 35 नहीं। तो देखते हैं आगे के क्या सीन है। एनर्जी मेरी लो हो रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना अपने टाइप के गाने लगाए जाएं, ख़ुद भी सुने जाएं और गौरों को भी सुनाए जाएं, तो फिर थोड़ी सी एनर्जी आए। और मुझे ख़ास तौर पे इस तरह पहाड़ों में अपने टाइप के गाने पसंद आते हैं। क्या बात है, क्या बात है। फाइनली हमने कर दिखाया, और तकरीबन 2 से 2.5 घंटे की हाइक में हमने वो सबमिट कर लिया। 875 मीटर की हाइट में अब इस वक्त हम। ये england की टॉप 5 में से सबसे ऊंची पहाड़ियों में से है, मेरा ख्याल है 5वें या 4थे नंबर पर है। england में नहीं, ये वेल्स में है, england से बाहर है, लेकिन ये united kingdom में जो आती है ना सबसे ऊंची पहाड़ी, उनमें से चौथे या 5वें नंबर पर है। और इसका नाम बड़ा मज़ा ही है, इसका नाम है पैन याक फैन, वेलिश में नाम है, वेल्श में, और पैन वाई फैन, और इसे मैं पढ़ता हूँ पैन याक।
लंच वगैरह करके एक आखिरी जगह रह गई थी जो एक लेक थी, तो उधर के लिए निकले हम। तो वो मैप तो बता रहा था बिल्कुल सीधी गाड़ी खड़ी करते हैं साथ ही लेक होती है, लेकिन एक घंटे से चल रही है, शाम हो गई है, सूरज डूब गया है, अभी तक कोई लेक का नामो निशान नहीं है। तो अब थोड़ा सा आगे देखते हैं, क्योंकि जिस रास्ते से आए थे वो भी काफ़ी मुश्किल रास्ता था और सिग्नल भी नहीं है, मैप्स भी नहीं है। उस रास्ते पे भी वन वे है, आगे से चढ़ाई उतराई, ऊपर से आ जाए गाड़ी तो रिवर्स करनी पड़ती है उसको जगह देने के लिए। तो अब लगता है इन पहाड़ों के पीछे लेक होगी, तो उसको पास टच करके तो हम सीधा वापस। फाइनली 1 से 2 घंटे की हाइक करके, जैसे एक सुबह हाइक की थी उतनी और हाइक करके आगे टांगों को दर्द था। बस खाना खाने गए वापस होटल में, 10 मिनट 20 मिनट रेस्ट किया और वापस निकल आए कि लेक तो पास ही है, देख आते हैं। लेकिन क्या पूछो, बहुत दूर लेक थी, लेकिन फाइनली पहुंच आए हैं। लेकिन शाम हो गई है, तो इधर से ये अब लेक के नज़ारे देखें और हम चले वापस।
तो कल का सारा दिन हाइकिंग और ये नेचुरल जगह घूम घूम के थक चुके, टांगों में दर्द निकल आया और उसके बाद अब हिम्मत नहीं थी। तो उसके बाद हमने आज का दिन जो स्टॉप किया होटल से चेकआउट करने के बाद इधर कार्डिफ सिटी में, तो आज सारा दिन कार्डिफ एक्सप्लोर करेंगे। और शाम को आज ही एक फ़िल्म रिलीज़ हुई है चल मेरा पुत्त 2, वो शाम को इधर सबसे बड़े सिनेमे में देखेंगे और उसके बाद इंशाल्लाह वापस घर जाएंगे। रात के 12 बज जाएंगे घर पहुंचते हुए, लेकिन अभी सारा दिन कार्डिफ के मज़े लेंगे। लंच भी इधर होगा, डिनर भी इधर होगा।